हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का डिफेंस ऑफिसर्स एकेडमी की एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है जिज्ञासा खुगशाल और आज के इस सेशन में हम लोग एसआई का कॉन्सेप्ट समझने वाले हैं और उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो जो SIMPLE INTEREST, जिसको हम एसआई भी बोलते हैं, ये मेनली बैंक्स में अप्लाई होता है। Not actually bank में, बट कुछ एफडीज होते हैं, फिक्स डिपॉजिट्स, जिसमें इसका यूज़ किया जाता है। तो सपोज़ एक बैंक है, एक पर्सन है ए, उसने बैंक में 100 रुपीज़ डिपॉजिट किए और एक दूसरा पर्सन है बी, जिसको बैंक से 100 रुपीज़ का लोन चाहिए था। तो जो 100 रुपीज़ ए ने डिपॉजिट किए थे, बैंक वाले ने वही 100 रुपीज़ बी को एज लोन दे दिए और बैंक ने उससे रिटर्न में मांगे रुपीज़ 120, जिसमें से 10 रुपीज़ उसने ए को दे दिए और 10 रुपीज़ उसने अपने पास रख लिए। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ए को 10 रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ है, बैंक को भी 10 रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ है, लेकिन यहाँ पे आप लोग सोचोगे कि बी को कोई प्रॉफिट नहीं हुआ, पर ऐसा नहीं है, बी को भी प्रॉफिट हुआ है क्योंकि जिस मोमेंट ऑफ टाइम पे बी को रुपीज़ चाहिए थे, बैंक ने उसको उसी टाइम पे रुपीज़ देकर हेल्प करी। अब हम देख लेते हैं कि एसआई काम कैसे करता है। सपोज मैंने ईयर 2024 में 100 रुपीज़ बैंक में डिपॉजिट किए। बैंक वालों का एक स्पेसिफिक रेट होता है जिसके हिसाब से वो लोग इंटरेस्ट देते हैं। तो सपोज वो रेट उन्होंने रखा 10% पर एनम, पर एनम मतलब ईयरली। तो एसआई जो मेरा होगा वो इस 100 का 10% निकलेगा। 100 का 10% कितना होता है? 10। तो 100 रुपीज़ का 10% हो जाएगा 10 रुपीज़। और ईयर के एंड में मेरे पास जितने रुपीज़ होंगे वो कितने होंगे? रुपीज़ 110। क्योंकि ये जो 100 रुपीज़ थे इनके अंदर जब मैं एसआई जोड़ूंगी तो मुझे मिलेंगे ईयर के एंड में 110 रुपीज़। अब सपोज ईयर 2025 के लिए भी मैंने वो पैसे बैंक में ही रखे रहने दिए, तो इस साल में मेरे पास कितने रुपीज़ हैं? रुपीज़ 110। बैंक वालों ने मुझे तब भी सेम रेट ही दिया, 10% पर एनम। तो जो एसआई अब निकलेगा ना, एक बहुत कॉमन सा मिसकंसेप्शन होता है कि अब जो एसआई निकलेगा वो हमारा इस पे निकलेगा, तो यहाँ पे 11 रुपीज़ आएगा, लेकिन ये गलत है।
लेकिन ये गलत है, क्योंकि अब हमारा जो SI निकलेगा वो हमारा इसी पहले वाले प्रिंसिपल पे निकलेगा, जो हमारा इनिशियल प्रिंसिपल है, जो ₹100 हमारा फर्स्ट प्रिंसिपल था, यानी कि हमारा इनिशियल प्रिंसिपल, उसी पे हमारा SI निकलेगा। तो कितना आएगा, 100 का 10% 10 रुपीज़। इस साल में जो हमारे, इस साल के एंड में जो हमारे पास पैसे होंगे वो कितने होंगे, 120, क्योंकि इस 110 में 10 रुपीज़ हमने ऐड करे तो 120। ऐसे ही अगर ईयर 2026 के लिए भी मैंने बैंक में पैसे रहने दिए तो अभी मेरे पास कितना है पैसे बैंक में, 120। सेम रेट के हिसाब से मुझे SI मिलेगा, यानी कि इंटरेस्ट मिलेगा, जो कि कितना होगा, ₹10। क्यों? क्योंकि हमेशा SI हमारा फर्स्ट प्रिंसिपल पे ही निकलता है। इसी वजह से SI का यूज़ नहीं किया जाता है बैंक्स में, क्योंकि अगर किसी ने ₹110 डिपॉजिट किए तब भी उसको 10 रुपीज़ का ही इंटरेस्ट मिलेगा, या फिर अगर किसी ने ₹100 अगर उसने बैंक में रहने दिए, उसके पास अब 120 हो चुके हैं, लेकिन तब भी उसको 10 रुपीज़ का ही इंटरेस्ट मिल रहा है। इसीलिए ये कॉमनली बैंक में नहीं यूज़ किया जाता और सिर्फ कुछ FDs में ही यूज़ किया जाता है। अब यहाँ से हमें एक बहुत ही ज़्यादा लीनियर सा फॉर्मूला पता चला है। पहले मैं आपको बता देती हूँ कि इन सारे टर्म्स को हम कहते क्या है। जो हमारे ईयर के स्टार्टिंग में जितने पैसे हम डालते हैं बैंक में, जो डिपॉजिट करते हैं, उसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल। और जो हमारे ईयर के एंड में हमें मिलते हैं पैसे, उसको हम बोलते हैं अमाउंट। अमाउंट हमें कैसे मिलता है? जब भी प्रिंसिपल में हम SI को जोड़ते हैं तब हमें अमाउंट मिलता है। यहाँ से मुझे बहुत लीनियर सी इक्वेशन पता चली है, क्या कि बहुत ही ज़्यादा सिंपल इक्वेशन मुझे पता चली है कि अगर मैं प्रिंसिपल में SI add करती हूँ तो मुझे अमाउंट मिलता है। इसको मैं बोलूँगी इक्वेशन नंबर 1। SI ढूंढने का एक और फॉर्मूला होता है जिसको हम कहते हैं PRT upon 100। SI का हमें दिख रहा होगा कि कहीं ना कहीं इसका रिलेशन प्रिंसिपल से है, तो इसलिए फॉर्मूला अच्छे से हमें समझ आ सकता है कि SI होता है principal into rate into time upon 100। अब यहाँ पे मैं क्या बोलूँगी, यहाँ पे मैं बोलूँगी कि put the value of equation number 2 in 1। अगर हमें ये दो फॉर्मूले पता है तो SI से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आएंगे हम उन सबको सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन अगर कहीं पे स्पीड की बात आती है या फिर जल्दी जल्दी सॉल्व करने की बात आती है तो हम दो फॉर्मूले और यहाँ से ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे क्या बोला कि इक्वेशन नंबर 2 की जो वैल्यू है उसको मैं 1 में रख के देखती हूँ। इक्वेशन नंबर 1 क्या है, principal plus SI is equal to amount. Equation number 2 से मुझे SI की वैल्यू मिली है। क्या वैल्यू मिली है, PRT upon 100 is equal to amount. यहाँ से अगर मैं P को कॉमन लूँगी तो मेरे पास आएगा 1 plus RT upon 100 is equal to amount. अगर यहाँ पे मैं LCM लूँगी, LCM आएगा 100, तो 100 LCM आया तो यहाँ पे हो जाएगा 100 plus RT is equal to amount. और यहाँ से मुझे अमाउंट प्रिंसिपल की वैल्यू मिली है। क्या वैल्यू मिली है कि जब क्रॉस मल्टीप्लाई होगा तो ये ऊपर चला जाएगा तो ये हो जाएगा 100A upon 100 plus RT। तो यहाँ से मुझे बहुत ही ज़्यादा सिंपल एक इक्वेशन मिली है, 100A upon 100 plus RT। इसको मैं इक्वेशन नंबर 3 बोल लेती हूँ। जो ये वाली इक्वेशन है इससे हम प्रिंसिपल ढूंढ सकते हैं और ये वाली इक्वेशन इंडिपेंडेंट ऑफ SI है। मतलब हमने जो इक्वेशन नंबर 1 देखी थी उसमें प्रिंसिपल ढूंढने के लिए हमें SI की ज़रूरत पड़ती थी, लेकिन अब इस वाली इक्वेशन में अगर कभी भी क्वेश्चन में अमाउंट दिया हो, रेट दिया हो और टाइम दिया हो, हमसे प्रिंसिपल पूछा हो, तो हम इस इक्वेशन का यूज़ करके आराम से निकाल सकते हैं। अब मैं यहाँ पर बोलूँगी कि put the value of equation number 3 in 1। Equation number 3 की जो वैल्यू थी उसे मैं इक्वेशन नंबर 1 में रखूंगी। तो इक्वेशन नंबर 3 में मुझे क्या वैल्यू मिली थी, मुझे मिली थी प्रिंसिपल की वैल्यू, क्या 100A upon 100 plus RT। और इक्वेशन नंबर 1 क्या है, principal plus SI is equal to amount. Equation 1 मेरी खास इक्वेशन है, इसमें ही सारी वैल्यूज रखे मुझे दो नई इक्वेशन मिलेगी।
अब मुझे प्रिंसिपल की वैल्यू क्या मिली थी इक्वेशन नंबर 3 से, 100A upon 100 plus RT plus SI is equal to amount. अब यहाँ से SI की वैल्यू निकालने के लिए A यहाँ पे प्लस में इधर जाके माइनस में हो जाएगा, 100A upon 100 plus RT। अब यहाँ से LCM लूँगी तो LCM आएगा 100 प्लस RT, तो ये हो जाएगा 100A plus ART minus 100A। Minus plus cancel हो जाएंगे, 100 माइनस 100A और 100A cancel हो जाएंगे। तो यहाँ से मुझे SI की वैल्यू मिलती है ART upon 100। हमें SI निकालने के पहले भी एक वैल्यू मिली थी जो कि थी PRT upon 100। लेकिन अगर कभी क्वेश्चन में प्रिंसिपल ना दिया हो और हमसे अमाउंट प्रिंसिपल ना दिया और हमसे SI पूछा हो तो हम ये वाले फॉर्मूले को यूज़ करके इक्वेशन नंबर 4 जो कि है ART upon 100 plus RT को यूज़ करके SI निकाल सकते हैं। तो अभी तक हमको क्या देखने को मिला है, हमें कुछ इक्वेशंस मिली है। सबसे पहले हमें ये देखने को मिला है कि प्रिंसिपल में जब भी हम SI add करते हैं तो हमें अमाउंट मिलता है। दूसरी चीज़ हमें ये पता चली कि क्वेश्चन में अगर SI पूछा हो तो principal into rate into time upon 100 करके हम SI निकाल सकते हैं। तीसरी इक्वेशन से हमें ये पता चला था कि प्रिंसिपल की वैल्यू क्या होती है, 100A upon 100 plus RT। और हमने एक फोर्थ इक्वेशन भी निकाली थी जिससे हमें SI की वैल्यू पता चलती है, क्या, ART upon 100। अब यहाँ पर इन दोनों इक्वेशन को याद करने का एक अपॉन 100 प्लस RT, sorry, इन दोनों इक्वेशंस को याद करने का एक अच्छा तरीका है कि SI जो पहले हमने SI देखा था वो होता था PRT upon 100, लेकिन क्योंकि इस इक्वेशन में प्रिंसिपल नहीं है तो इसलिए A आएगा, इसलिए हम इस तरीके से याद कर सकते हैं, इस तरीके से हम याद कर सकते हैं कि ART upon 100 आएगा।
ये सारी इक्वेशंस, सारे फॉर्मूलेज बहुत ही ज़्यादा इजी है, अच्छे से याद हो सकते हैं। इसी से रिलेटेड अब हम कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, जैसे कि क्वेश्चन नंबर 1। ये सारे क्वेश्चंस RD Sharma 7 के एग्जाम्पल से लिए गए हैं। लेकिन इन क्वेश्चंस को करने से पहले मैं एक बहुत ही ज़्यादा सिंपल सी चीज़ यहाँ पे एक्सप्लेन करना चाहती हूँ कि ये जो सारी चीज़ें लिखे हैं ना, इनमें हर एक टर्म का क्या मतलब है। इन सारी इक्वेशंस में प्रिंसिपल, P का मतलब है प्रिंसिपल। प्रिंसिपल को हम लोग सम भी बोलते हैं। प्रिंसिपल वो वैल्यू होती है जो हमें किसी भी ईयर के फर्स्ट में हम देते हैं, या तो हम बैंक में डिपॉजिट करते हैं या फिर हम लोन लेते हैं बैंक से, तो बैंक हमें देता है। तो जो भी वैल्यू दी गई होती है वो प्रिंसिपल होती है, या फिर जिस भी वैल्यू से हम स्टार्ट कर रहे होते हैं वो प्रिंसिपल होता है। प्रिंसिपल के बाद आर होता है रेट पर एनम। रेट हमेशा ईयरली के हिसाब से दिया गया होता है। रेट के बाद आता है SI, यानी कि SIMPLE INTEREST. SIMPLE INTEREST हमेशा प्रिंसिपल में ऐड होता है जिससे कि हमें अमाउंट मिले। SIMPLE INTEREST के बाद आता है A, जो कि होता है अमाउंट। अमाउंट वो वैल्यू होती है जो हमें किसी भी ईयर के एंड में मिलती है, उस वैल्यू को हम अमाउंट कहते हैं। अब क्वेश्चंस में कई बार कंफ्यूज किया जाता है क्योंकि बेसिकली हम पैसों को भी अमाउंट कहते हैं। तो यहाँ पे लिखा होता है what sum will amount to rupees इतना, उसमें हमें बहुत क्लियर होता है कि हाँ सम बोला है तो प्रिंसिपल पूछा है। लेकिन कई बार क्वेश्चंस में अमाउंट भी दिया होता है जिसको बहुत लोग अमाउंट लेकर कंफ्यूज कर लेते हैं, लेकिन हमें कंफ्यूज नहीं होना क्योंकि हमें पता है अमाउंट क्या होता है। जो भी ईयर के एंड में हमें पैसे मिलते हैं उसे हम अमाउंट कहते हैं। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है टी, जो कि होता है टाइम इन ईयर्स। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसमें टाइम हमेशा ईयर्स में दिया होना चाहिए। अगर टाइम ईयर्स में नहीं दिया होगा तो हमारे लिए दिक्कत हो जाएगी, मतलब दिक्कत तो नहीं होगी लेकिन हमको ईयर्स में उसे कन्वर्ट करना पड़ेगा। अब एक सिंपल सा क्वेश्चन देख लेते हैं। इस क्वेश्चन में सबसे पहले हम गिवन लिखेंगे कि दिया क्या है, क्वेश्चन हमसे कह क्या रहा है।
क्वेश्चन में बोला है कि 800 रुपीज़ का सम मैंने आपको बताया था कि सम का मतलब प्रिंसिपल होता है, तो हमें प्रिंसिपल सबसे पहले पता चल गया कितना है प्रिंसिपल, रुपीज़ 800। तो 800 रुपीज़ किसी ने लिए है फॉर 1 ईयर। टाइम हमें पता चल गया कितना है, 1 ईयर। एक साल के लिए 800 रुपीज़ का किसी ने लोन लिया है। उसके बाद रेट भी दिया है क्वेश्चन में हमें कितना, 8% per annum, sorry 18% per annum. और इन्होंने हमसे SI पूछा है कि SI क्या हुआ। अब यहाँ पर हमें सारी चीज़ें गिवन है, क्या क्या गिवन है। प्रिंसिपल हमें दे रखा है 800 रुपीज़, टाइम हमें दे रखा है 1 ईयर और रेट भी दे रखा है 18% पर एनम। अब एक फॉर्मूला हमने देखा था, मैं यहाँ पे लिख लेती हूँ, by using SI is equal to principal into rate into time upon 100। तो प्रिंसिपल कितना है हमारे पास 800, इंटू रेट कितना है 18, इंटू टाइम कितना है 1 ईयर अपॉन 100। यहाँ पे दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे और 18 इंटू 8 कितना होता है, तो इसका मतलब SI जो हमारा आया वो कितना आ गया, रुपीज़ 144। तो ये बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन था, इसमें हमने SI का जो फॉर्मूला होता है PRT upon 100 का यूज़ करते हुए इस क्वेश्चन को हमने सॉल्व कर लिया। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले हमें उसका गिवन लिखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो हम गिवन लिखेंगे। इस क्वेश्चन में क्या बोला है कि Anita borrowed rupees 400 from her friend. तो अनीता एक लड़की है, उसने अपनी फ्रेंड से रुपीज़ 400 बोरो किए। या इसका मतलब हमें ये पता चल गया, मैंने आपको बोला था कि जो भी पैसे कोई हमें देता है या फिर हम किसी को देते हैं या फिर मतलब जो भी पैसे दिए जाते हैं वो प्रिंसिपल होता है। तो हमें प्रिंसिपल पता चल गया और क्वेश्चन में साफ साफ रेट भी दिया है कितना, 12% पर एनम। तो साफ साफ हमें रेट भी दिया था यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे हमें टाइम भी दिया है कितना, 2 whole 1/2 years.
2 whole 1/2 years। अब टाइम हमें थोड़ा मिक्स फ्रैक्शन में दिया है तो हम इसको एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेंगे। क्या हो जाएगा, 5/2 ईयर्स। अब यहाँ पे हमें सारी इन्फॉर्मेशन गिवन है, हमें प्रिंसिपल दिया है, रेट दिया है और टाइम पूछा है, टाइम दिया है। लेकिन इसमें क्या पूछा है इन्होंने हमसे, इंटरेस्ट पूछा है यानी कि एसआई पूछा है और अमाउंट पूछा है। तो अमाउंट का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस एसआई। तो एक बार अगर हमें एसआई मिल गया तो अमाउंट हमें मिल जाएगा। अब एसआई का फॉर्मूला क्या होता है, PRT upon 100। Principal कितना है इसमें 400 into rate 12% into time कितना है 5/2 अपॉन 100। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, इसका आंसर आ गया ₹120। एसआई जब हमारा 120 आ गया तो अमाउंट निकालना बहुत ही ज़्यादा इजी होता है, क्योंकि अमाउंट क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस एसआई। तो अमाउंट कितना आएगा, प्रिंसिपल हमें ऑलरेडी गिवन था क्वेश्चन में 400 प्लस एसआई हमें मिल गया 120, तो यानी कि अमाउंट कितना आया 520 रुपीज़। इसका मतलब जो उसकी फ्रेंड थी अनीता ने अपनी फ्रेंड से ₹400 लिए, रेंट पे, लोन पे लिए, कितने रेट पे, 12% पर एनम के रेट पे, कितनी ईयर्स के लिए, 5/2 ईयर्स के लिए। उसकी फ्रेंड ने उसे 120 रुपीज़ का इंटरेस्ट मांगा और जो अमाउंट उसे पे करना पड़ा वो कितना था, 520 रुपीज़। इसी तरीके से एक और क्वेश्चन हम देख लेंगे। इसमें दिया है कि a farmer borrowed ₹2400। तो एक फार्मर था, उसने 2400 रुपीज़ का लोन लिया। गिवन लिख लेंगे सबसे पहले। इसका मतलब प्रिंसिपल कितना हो गया, ₹2400। कितने रेट पे, कितना रेट पे लिया उसने, 12% पर एनम के रेट पे। At the end of 2 1/2 years। इसका मतलब इसका मतलब एक फार्मर था, उसने 2400 का लोन कहीं से लिया। किस रेट पर लिया उसने? 12% पर एनम के रेट पे लिया। कितने ईयर्स के लिए? 2 whole 1/2 years के लिए, यानी कि 5/2 ईयर्स के लिए। अब यहाँ पर क्या कंडीशन दिया ना कि उसने लोन जब उसने वापस से पे करा तो उसने कैसे पे करा, अमाउंट एक तरीके से अमाउंट ही दिया है। कैसे पे करा, उसने अपनी एक काव बेची और उसने 1200 रुपीज़ दिए। ठीक है, अब यहाँ से मैं क्या करूँगी, सबसे पहले मुझे यहाँ पे मुझे अमाउंट निकालना होगा जिससे कि मुझे ये पता चल पाए कि काव का कितना कॉस्ट है। तो मैं पहले अमाउंट निकालूंगी। कैसे अमाउंट कैसे निकालते हैं? Principal plus SI। Principal मुझे गिवन है पर SI given नहीं है। सबसे पहले मुझे SI निकालना होगा। SI कितना होता है? P into R into T upon 100। Principal कितना है? 2400 into rate 12% into time 5/2 years upon 100। दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल हो जाएंगे, 2 1 टाइम 12 टाइम, यानी कि 720 रुपीज़ का इंटरेस्ट, 720 रुपीज़ का इंटरेस्ट उसे पे करना था। कितने के लोन पे? 2400 के लोन पे। तो यहाँ से हमें अमाउंट पता चल सकता है कि कैसे पता चलेगा? Amount is equal to principal plus SI। Principal कितना है? 2400, SI कितना है? 720। तो 2400 प्लस 720 3120 रुपीज़। ठीक है, इसका मतलब अमाउंट हमने यहाँ पे देखा था कि उसने कैसे पे करा, एक काव और 1200 रुपीज़ को, काव और 1200, एक उसने अपनी काव दे दी और 1200 रुपीज़ दे दिए, तब जाके उसने 3120 का अमाउंट वो पे कर पाया। अब यहाँ पे ना हमें नहीं पता कि काव का प्राइस कितना है, वही हमें निकालना है। तो मैं यहाँ पे क्या बोलूँगी, let the cost of cow be x rupees. मुझे नहीं पता तो मैं x ले लेती हूँ। अब क्या दिया है क्वेश्चन में, की काउ और रुपीज़ 1200 को उसने पे करा, को उसने दिया, जिससे कि 3120 रुपीज़ उसके सारे पे हो पाए। तो यहाँ से x की वैल्यू कैसे आ जाएगी, 3120 माइनस 1200 मतलब 1200, कितना आएगा 3120 माइनस 1200, यानी कि कितने आ गए 1920। इसका मतलब जो क्वेश्चन में हमसे पूछा था वो हमने निकाल लिया। Therefore the cost of the cow is rupees 1920। ये वाला क्वेश्चन भी बहुत ही ज़्यादा इजी था, आसानी से हमने सॉल्व कर लिया। इसके बाद एक क्वेश्चन और है। इस क्वेश्चन में अभी हमने जितने भी क्वेश्चन सॉल्व करे वो बहुत ज़्यादा बेसिक थे, क्योंकि उनमें हमें खाली फॉर्मूलेज यूज़ करने थे, हमें प्रिंसिपल अमाउंट सब कुछ दे रखा था। ये वाला क्वेश्चन में हमसे प्रिंसिपल पूछा है। क्वेश्चन में पूछा है कि what principal will amount to rupees इतना in 6 years at 10% simple interest. इसका मतलब क्वेश्चन में हमें क्या क्या दिया है, प्रिंसिपल तो हमें निकालना है, तो हमें अमाउंट दिया है कितना, रुपीज़ 900, टाइम दिया है 6 इयर्स और हमें रेट दिया है कितना, 10% पर एनम का। हमें ये सारी चीज़ें गिवन है और इसमें हमसे पूछा है कि प्रिंसिपल हमें निकालना है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगी, सबसे पहले मैं यहाँ पे SI निकाल लूँगी। SI क्या होता है, ART upon 100 plus RT, है ना। ये SI का हमने दूसरा फॉर्मूला देखा था, क्योंकि इसमें प्रिंसिपल गिवन नहीं है इसलिए इसमें मैं SI निकाल रही हूँ। तो क्या आएगा SI, A कितना है amount 900 into rate 10 into time 6 years upon 100 plus rate हमारे पास 10 है और टाइम कितना है 6, यानी कि 16, ठीक है। R no sorry 16 नहीं होगा, 100 प्लस are कितना है 10 इंटू टी कितना है 6, इसका मतलब कितना हुआ 900 प्लस 10 into 6 upon 100 plus 60, 900 into 10 into 6 upon 160। ठीक है, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल, ये 2 के टेबल से जाएगा 8 टाइम्स, ये 2 के टेबल से जाएगा, तो ये कितना आ रहा है 1125 अपॉन 4, इतना हमारा SI आ रहा है। अगर SI इतना है तो प्रिंसिपल हम कैसे निकालेंगे, यहाँ पे ध्यान से देखना। हमने देखा था कि प्रिंसिपल प्लस SI होता है अमाउंट, तो प्रिंसिपल निकालने के लिए हमें अमाउंट माइनस SI करना होगा। अमाउंट हमें क्वेश्चन में कितना दिया है 900, माइनस SI अभी अभी हमने निकाला कितना आया 1125 अपॉन 4। प्रिंसिपल कितना आएगा, अगर हम LCM लेंगे तो LCM आ जाएगा 4, ये हो जाएगा 4 से मल्टीप्लाई तो 3600 अपॉन 1125, 1125। तो ये कितना आ रहा है 2475 अपॉन 4 रुपीज़। इसका मतलब जो प्रिंसिपल था हमारा वो कितना आ रहा है 2475 अपॉन 4 रुपीज़। बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन था, इसमें हमको अमाउंट दिया था, टाइम दिया था और रेट दिया था। इन्होंने बस हमसे इतना पूछा था कि प्रिंसिपल वो कौन सा प्रिंसिपल होगा जो इतना अमाउंट हो जाएगा जिसका 6 इयर्स में इतने रेट पर। तो हमने पहले यहाँ से SI निकाला, SI जब हमें मिल गया उसके बाद एक और हमने बहुत लीनियर सा फॉर्मूला देखा था कि principal plus SI is equal to amount. तो यहाँ से प्रिंसिपल की वैल्यू क्या आ जाती है अमाउंट माइनस SI, और यहाँ से इसकी वैल्यू आ गई 2475 अपॉन 4। इसके बाद एक और क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में अगर हम पहले देखें तो हमें कुछ भी नहीं दिया है। इसमें हमसे पूछा है कि एक सम ऑफ मनी है जो अपने आप को डबल करता है 8 इयर्स में। ना ही तो इन्होंने हमको इस क्वेश्चन में खाली टाइम दिया है, कितना दिया है टाइम दिया है इस क्वेश्चन में खाली कितना, 8 इयर्स। इन्होंने हमसे रेट पूछा है, ना ही तो इन्होंने प्रिंसिपल दिया है ना ही तो अमाउंट दिया है। तो इस क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, सपोज मैंने प्रिंसिपल को ₹100 मान लिया। हम इसी क्वेश्चन को एक्स लेके भी कर सकते हैं, लेकिन जब वैल्यूज़ होती है तो हमारे लिए कैलकुलेशन करने ईजी हो जाती है, तो इसीलिए प्रिंसिपल मैंने 100 मान लिया। अब इस क्वेश्चन में दिया है कि उसका जो अमाउंट होगा ना वो डबल हो जाएगा, तो यानी कि 100 का डबल जो कि होता है ₹200। ठीक है, और इन्होंने हमसे रेट पूछा है तो 100 का डबल हो जाएगा। इसका मतलब हमने एक फॉर्मूला देखा था क्या कि principal plus SI is equal to amount, और यहीं से अगर हमें SI निकालना हो तो अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। अमाउंट कितना है 200, प्रिंसिपल कितना है 100, यानी कि जो हमारा SI है ना वो ₹100 है। ठीक है, हमें SI पता चल गया कि ₹100 है। और यहाँ पे हमें क्या क्या दिया है, प्रिंसिपल दिया है, टाइम दिया है, रेट नहीं दिया, वही हमको क्वेश्चन में निकालने को बोला है। तो हम क्या करेंगे ना, हम फॉर्मूला लगाएंगे SI का, हम फॉर्मूला लगाएंगे SI का जो कि होता है principal into rate into time upon 100। Principal कितना है 100 इंटू रेट कितना दिया है, रेट नहीं दिया, रेट को हम आर ही रहने देंगे, और टाइम कितना दिया है 8 अपॉन 100। यहाँ पे हम एक और चीज़ करेंगे कि SI हमें ऑलरेडी गिवन है कितना 100, इधर 100 से 100 कैंसिल हो जाएगा और रेट कितना आएगा, रेट आएगा यहाँ से 25/2%। ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगी, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन अगर होगी तो ये वाला टर्म ऊपर चला जाएगा, हो जाएगा 100 अपॉन ये वाला टर्म नीचे आ जाएगा 100 अपॉन 8, जिसको कैंसिल आउट करने के बाद 25/2 आएगा। तो अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चंस करे हैं उसका एक बार रिवीजन कर देते हैं। यह हमारा क्वेश्चन नंबर 1 था। इसमें हमसे बोला था कि एक सम है ये प्रिंसिपल, इसको 1 ईयर्स के लिए किसी ने रेंट पे लिया, लोन पे लिया था 1 ईयर्स के लिए 18% पर एनम के रेट पे। तो हमने इस क्वेश्चन को SI is equal to PRT upon 100 वाले फॉर्मूले का यूज़ करते हुए आराम से इसका SI निकाल लिया था, जो कि आया था ₹144। उसके बाद एक दूसरा क्वेश्चन आया था क्या, Anita borrowed ₹400 from her friend. तो इस क्वेश्चन में बेसिकली हमें प्रिंसिपल दिया था कितना 400, कि अनीता ने अपनी एक दोस्त से ₹400 लिए, किस रेट पे, 12% पर एनम के रेट पे।
कितने ईयर्स के लिए, 2 whole 1/2 यानी कि 5/2 ईयर्स के लिए। तो हमने पहले यहाँ से SI निकाला, जो हमसे क्वेश्चन में पूछा था कि इंटरेस्ट और अमाउंट हमें दोनों ढूंढना है। तो सबसे पहले हमने यहाँ से इंटरेस्ट निकाला, उसके बाद अमाउंट का फॉर्मूला होता है प्रिंसिपल प्लस SI, तो प्रिंसिपल में SI add करके हमने प्रिंसिपल निकाल लिया। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन था कि एक फार्मर ने 2400 रुपीज़ इंटरेस्ट 2400 रुपीज़ बोरो किए, किस इंटरेस्ट पे, 12% पर एनम के इंटरेस्ट पे 5/2 ईयर्स के लिए। और उसने जो उसने लिए थे रुपीज़ उसको उसने वापस कैसे करा, एक काउ को बेच के, अपनी एक गाय को बेच के और 1200 रुपीज़ दे के। तो यहाँ से हमने SI का फॉर्मूला लगाकर, जो कि होता है PRT upon 100, वहाँ से हमने SI निकाल लिया, कितना था 720 रुपीज़। और अमाउंट कितना होता है प्रिंसिपल प्लस SI, तो यहाँ से हमने अमाउंट निकाल लिया, यानी कि जो उसने ऐसा जो अमाउंट था जो उसे काउ और 1200 रुपीज़ देकर पे करना पड़ा, वो अमाउंट था कितना 3120। उसके बाद यहाँ से हमने काउ की कॉस्ट प्राइस को एक्स ले लिया और हमने काउ का प्राइस निकाल लिया, मतलब काउ का कॉस्ट कितना था वो हमने निकाल लिया। उसके बाद एक क्वेश्चन हमारे पास आया था कि ऐसा कौन सा प्रिंसिपल है जो 900 रुपीज़ में अमाउंट हो जाएगा 6 इयर्स में इतने रेट पर। तो SI का हमने एक फॉर्मूला देखा था पीछे, यहाँ पे SI का हमने फॉर्मूला देखा था ART upon 100 plus RT, उसको यूज़ करते हुए हमने यहाँ से SI निकाल लिया। इस क्वेश्चन को हम एक और तरीके से कर सकते थे, क्योंकि हमने एक फॉर्मूला और देखा था प्रिंसिपल का, जो कि होता है 100A upon 100 plus RT। तो हमें यहाँ पे अमाउंट दे रखा था कितना, रुपीज़ 900। तो क्या हो जाता 900 into 100 upon 100 plus rate कितना था हमारे पास, रेट था 10% और टाइम था 6 ईयर्स। तो यहाँ पे 10 into 6, 900 into 100 upon 100 plus 60, जो कि आता है 900 into 100 upon 160। इसको हम लोग कैंसिल करते और 225 into 2 हमने करा था जैसे कि यहाँ पे, तो यहाँ पे हमारा आंसर कितना आया था, 1125/4। और यहाँ पे भी हमारा सेम आंसर आएगा, कितना, 1125/4। इतना इजी क्वेश्चन था, इसको हमने कर लिया था। हम दोनों फॉर्मूले का यूज़ करते हुए इसको कर सकते हैं। हमने जैसे पहले तरीके से किया था उससे हमें थोड़ा लेंदी पड़ा था, क्योंकि हमने पहले इसमें प्रिंसिपल निकाला था, पहले हमने इसमें SI निकाला था, फिर हमने प्रिंसिपल निकाला था। ये एक डायरेक्ट फॉर्मूला है, इससे हम सीधा का सीधा वो निकाल सकते हैं। और हमारा लास्ट क्वेश्चन था कि एक सम ऑफ मनी है जो अपने आप को 8 इयर्स में डबल करता है, तो हमने उसको, उस प्रिंसिपल को, उस सम को हमने 100 मान लिया और वो डबल करता है तो अमाउंट कितना हो जाएगा, 200। कितने ईयर्स में, 8 ईयर्स में। यहाँ पर इन्होंने हमसे पूछा था कि कितने रेट पे करता है, तो हमने SI का फॉर्मूला लगाया। सबसे पहले हमें SI कैसे पता चला, क्योंकि SI होता है principal plus SI is equal to amount. तो SI क्या होगा, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। अमाउंट है 200, उसमें से 100 माइनस करेंगे तो 100 ही आएगा। यहाँ से हमने SI का फॉर्मूला निकाल लगा के हमें पता चल गया कि 25/2% है इसका आंसर। आशा करती हूँ कि आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। जितने भी क्वेश्चंस मैंने कराए वो सारे RD Sharma 7th में प्रेजेंट है। आप लोग उन सारे क्वेश्चंस को कर सकते हो और अगर कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तब तक के लिए bye bye, all the best.